हेलो फ्रेंड्स, भारत और पाकिस्तान के बीच होने वाला चौदह अक्टूबर को यानी शनिवार को दोनों टीमों का प्लेइंग इलेवन क्या होने वाला है जानेंगे इस वीडियो में, तो बने रहिए वीडियो में एंड तक। फ्रेंड्स, विश्व कप के मौजूदा संस्करण में भारत और पाकिस्तान की टीम पहली बार शनिवार चौदह अक्टूबर को आमने सामने होगी। ये मुकाबला अहमदाबाद के नरेंद्र मोदी स्टेडियम में खेला जाएगा। इस मैदान पर टूर्नामेंट का ये दूसरा मैच होगा। इससे पहले उद्घाटन मैच में गत विजेता इंग्लैंड को न्यूजीलैंड ने परास्त किया था। अब एक लाख से ज्यादा दर्शकों के सामने भारत पाकिस्तान की टीमें एक दूसरे के खिलाफ खेलने उतरेगी। भारतीय टीम की बात करें तो उसने टूर्नामेंट में शानदार शुरुआत की है। पहले मैच में पांच बार की चैंपियन ऑस्ट्रेलिया को हराकर Team INDIA ने अपने इरादे साफ कर दिए हैं। इसके बाद उसने दूसरे मैच में अफगानिस्तान को बुरी तरह हरा दिया। Rohit Sharma के शानदार शतक से टीम को बड़ी जीत मिली। अब भारतीय टीम की नजर जीत की हैट्रिक लगाने पर है। अगर Team INDIA Ahmedabad में शनिवार को विजयी होती है तो पाकिस्तान के खिलाफ विश्व कप में नई हारने का सिलसिला भी जारी रहेगा। भारत ने अब तक सात बार विश्व कप के इतिहास में पाकिस्तान का सामना किया है और हर बार उसे जीत मिली है। अभी चलिए जानते हैं दोनों टीम की प्लेइंग इलेवन क्या होने वाला है। पहले जानते हैं भारत का playing eleven. Rohit Sharma captain, Ishan Kishan और Shubman Gill दोनों में से कोई एक खेलेगा। Virat Kohli, Shreyas Iyer, K L Rahul wicket keeper, Hardik Pandya, Ravindra Jadeja, Kuldeep Yadav, Jasprit Bumrah, Mohammed Siraj, Mohammed Shami और रविचंद्रन अश्विन, इन दोनों में से कोई एक खेलेगा। अभी जानते हैं पाकिस्तान का प्लेइंग इलेवन क्या है। Abdullah Shafique, Imamul Haq, Babar Azam captain, Mohammad Rizwan wicket keeper, Saud Shakeel, Iftikhar Ahmed, Shadab Khan, Mohammad Nawaz, Hasan Ali, Shaheen Shah Afridi और हरीश राव। इस वीडियो में इतना ही। I hope ये अपडेट आप लोगों को अच्छा लगा होगा और अच्छा लगा है तो प्लीज इस चैनल को अभी सब्सक्राइब करें और वीडियो को लाइक, शेयर और कमेंट जरूर करें। मिलते हैं आपसे एक नए वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार।